नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम टमाटर में लगने वाले वायरस के ऊपर, जिसे बहुत सारे दोस्त अलग अलग नाम से भी जानते हैं। प्रेफरली जो है परफेक्ट इसका कोई नाम नहीं है फ़िलहाल। कुछ इसे कौंकरा रोग भी कहते हैं, कुछ इसे जो है थ्रिप्स से रिलेट करते हैं। थ्रिप्स भी इसी इसी टाइप का आपका रहता है, जिसमें कि आपका जो टमाटर रहता है इकट्ठा हो जाता है। बहुत सारे दोस्त को इसको जो है वायरस का नाम देते हैं, एक टाइप का ये वायरस ही है, कौंकरा रोग है या इकट्ठा हो जाता है। जैसे आपको वीडियो में भी नज़र आ रहा है कि आपका टमाटर के जो पत्ते रहते हैं, जो टिप्स रहते हैं, जो नए ऊपर को जो है पत्तियाँ निकलती हैं, टहनियाँ निकलती हैं, वो एकदम से जो है इकट्ठा हो जाती हैं, बिल्कुल से फैलावट उनमें नहीं रहती है, ना कोई उन पत्तियों में जो है खुलापन रहता है और ना ही पौधा जो आपका रहता है वो खुला खुला सा रहता है, जैसे नॉर्मली आपका पौधा चलता है। इसमें ये रहता है कि आपका जो पत्तियाँ निकलती हैं वो एकदम से सिकुड़ी सिकुड़ी सी रहती हैं और पूरे की पूरी फसल जो है धीरे धीरे ऐसी हो जाती है। वैसे तो दोस्तों ये चीज़ जो है ये आपकी नॉर्मल रहती है, एनवायरनमेंट कंडीशंस के ऊपर भी डिपेंड करता है आपका वायरस। ये नहीं है कि आपके बीज में आता है, आपकी ज़मीन में है। एनवायरमेंटल कंडीशंस कभी कभार ऐसी होती हैं कि उसे वायरस आपकी जो है फसल में आ जाता है। ज़्यादातर ये वायरस आपकी फसल में जो है शुरुआत से ही आपको इसके लक्षण देखना शुरू हो जाते हैं। कभी कभार जो है थोड़ा लेट भी, जैसे आपकी फसल जो है बीस पच्चीस दिन से ऊपर होती है तब ज़्यादातर इसके लक्षण देखने को आपको मिलते हैं। तो इसकी जो है ट्रीटमेंट, टमाटर में जो आपकी दो टाइप्स की ऐसी बीमारी रहती है जिन अभी तक लाइलाज है। एक तो आपका ये वायरस रहता है दोस्तों, जैसे आप देख पा रहे हो, इसका जो है हंड्रेड परसेंट कोई जो है अभी तक जो है इलाज नहीं है। पर इस वीडियो में आपको थोड़े बहुत टिप्स दूंगा जिससे कि आप अपनी फसल को बचा सकते हो बाकियों को इसमें। और दूसरी आती है आपकी विल्ट। विल्ट के ऊपर भी आपको बहुत जल्द जो है फुल डिटेल में वीडियो आने वाली है कि किस तरीके से आप उसको भी बचा सकते हो। तो बात करते हैं इस वायरस के ऊपर दोस्तों। तो कभी कभार दोस्तों ये ऐसा रहता है कि आपकी जितनी फसल रहती है मैक्सिमम उसमें जो है ये पाँच सात पौधे जो होते होते हैं मैक्सिमम। तो उसका सबसे सस्ता इलाज दोस्तों, पहले तो मैं आपको सस्ता बता देता हूँ कि अगर आपको ऐसे पौधे आपकी फसल में दिखते हैं, अपने खेत में दिखते हैं, तो सबसे पहले उनको उखाड़ के आप जो है खेत से बाहर फेंक दीजिए। पाँच दस पंद्रह बीस जितने भी आपको पौधे मिलते हैं उनको उखाड़ के फेंक दीजिए, क्योंकि ये ठीक नहीं होने वाला। और दोस्तों धीरे धीरे जो है आपकी फसल में जो है आगे ये फैलते रहते हैं, जैसे आपकी विल्ट फैलती है। ये अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि बहुत मैंने भी ऐसी चीज़ जो है नोटिस की है, इसी चीज़ से मैं भी जूझा हूँ कई बार। बहुत सारे दोस्त इसी चीज़ से भी जो है सफल करते हैं। बहुत सारे आजकल कमेंट भी आ रहे हैं, बहुत सारे मैसेज कॉल करके भी पूछते हैं कि क्या चीज़ है। तो मैं फुल डिटेल में आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों अगर थोड़ा बहुत लगा है, पाँच सात पौधे हैं, उनको टाइमली अगर आप अपने खेत से निकाल लेते हो तो आपके खेत में रुक जाता है। कोई इतनी बड़ी इशू नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा वायरस ये ऐसा है कि आपकी ज़्यादा फसल को तबाह भी नहीं करता है अगर आप इसको टाइमली जो है पौधों को उखाड़ के फेंक देते हो।
और दोस्तों कभी कभार रहता है कि कंडीशंस ऐसी रहती हैं, कभी कभार सूखा पड़ता है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है या कुछ ऐसी भी वेदर्स कंडीशन देखी है जिसमें मैंने कि पूरे के पूरे खेत में भी ये फैल जाता है। तो अगर आप टाइमली इसको जो है जो पाँच सात आपके पौधे रहते हैं उनको नहीं निकालते हैं तो दोस्तों इसका जो है शुरुआत से इसकी आपने जो है ट्रीटमेंट करना रहता है। एक तो दोस्तों आपने नर्सरी में जो है ज़्यादा कीट नहीं लगने देने हैं, क्योंकि उनका वायरस भी थोड़ा बहुत इनमें इंजर्ड होता है। आपको पता है वाइट फ्लाई लगती है तो उससे भी वायरस इंजर्ड होता है। तो उसके बाद दोस्तों बात करता हूँ इसके सीधे की किस तरीके से आप इसको रोक सकते हो आगे फैलने से, जो आपके हेल्दी प्लांट्स हैं उनको आप किस तरीके से जो है बचा सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपका चलता है एंटीबायोटिक। ज़्यादातर जो आपके antibiotics हैं वो बैक्टीरिया, वायरस और जो आपका रहता है दोस्तों copper oxichloride या copper hydroxide, वो चीज़ें इन पे जो है ज़्यादा इफेक्ट करती हैं, उन चीज़ों से ये चीज़ को ज़्यादा रोका जा सकता है। उसके साथ साथ दोस्तों आपको पता है कि जो antibiotics रहते हैं आपके स्ट्रेप्टोमाइसिन वगैरह बहुत सारे अलग अलग कंपनी के आपको मिलते हैं, टेक्निकली बात करता हूँ। उसके बाद आपको जो है kasugamycin भी आता है, बायोमाइसिन, तो वो जो ज़्यादा इस पर इफेक्ट करता है। और उसके साथ साथ दोस्तों आपको अगर आपके पत्ते थोड़े सिकुड़ना शुरू हुए छोटे छोटे, अभी शुरुआत है उस चीज़ की, आपके पाँच दस से ज़्यादा पौधे आपके निकल चुके हैं, तो उसमें जो है आपको पीजीआर मिलता है, plant growth reguletar, तो जो कि टेक्निकल रहता है दोस्तों आपका triacontanol, जो कि आपकी पत्तियों में जो है फैलावट देता है, उनको सिकुड़ने से रोकता है, उसमें जो है इस तरीके से संचालित करता है कि वो जो है फैलावट अच्छी लेती हैं और उनमें हरापन रहता है। जैसे आप इसमें देख पा रहे हो वीडियो में कि उनका जो है उनमें पीलापन आ जाता है, एकदम से थोड़ा जामुनी कलर आ जाता है और जो है हरापन उनमें नहीं रहता है बिल्कुल भी। और जैसे आपको लगता है कि ऑयली, जैसे उसमें ऑयली लगा हुआ है, ऑयल तेल लगा हुआ है, उस तरीके के जो है आपको पौधा नज़र आता है, उस चीज़ को जो है वो रोकथाम करता है। उसके साथ साथ आपको एंटीबायोटिक ज़रूर डालना चाहिए और, और दूसरा आपको दोस्तों उसमें जो है copper oxichloride और एंटीबायोटिक का छिड़काव भी ज़रूर करना चाहिए। यही इसका सॉल्यूशन है दोस्तों, ज़्यादा आपको नहीं है ज़रूरत। अगर आपकी बहुत ज़्यादा फसल में लग चुका है तो उसका सबसे सस्ता इलाज है दोस्तों, उसको उखाड़ फेंको, ज़्यादा उस पर खर्चा ना करो। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको फ्रूट नहीं मिलेगा, कुछ हद तक इसमें फ्रूटिंग होती है उसके बावजूद भी, पर आप ये समझिए कि अगर एक टहनी पे आपके जहाँ पे जो है एक गुच्छा लगता है आपका फ्रूट्स का, पाँच सात जिसमें जो है टमाटर लगते हैं, वहाँ से जो है आपको सिर्फ और सिर्फ जो है दो तीन ही वो टिकेंगे, बाकी आपके झड़ जाएंगे, बहुत कम फ्लावरिंग होगी। अगर आपको इनको उखाड़ के फेंक सकते हो, अगर पूरी फसल में लग चुका है, अगर आप रुकना चाहते हो, वेट करना चाहते हो, थोड़ा बहुत प्रॉफिट निकालना चाहते हो, तो उसको एज it is ही रहने दीजिए। इसी के साथ दोस्तों अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।